दोष ना हमने कभी दूसरों को नहीं देना चाहिए, ना भगवान को हमने दोष देना चाहिए। अगर आप भगवान को दोष दे रहे हो अपने किसी गलती के लिए, या आपका कोई काम फेल हो रहा है, या आपको किसी काम में Success नहीं मिल रही है, उस चीज के लिए अक्सर लोग क्या करते हैं, भगवान को दोष देते हैं या अपनी किस्मत को दोष देते हैं। यार मेरी किस्मत ही ऐसी थी, इस तरह की बातें करना शुरू कर देते हैं। लेकिन जब तक अगर हम दोष दूसरों को देना नहीं बंद करेंगे, अगर हम मेरा काम नहीं हो रहा है, तुम्हारा काम नहीं हो रहा है, और हम दोष दे रहे भगवान को, अपनी किस्मत को, कि यार मेरी किस्मत ही खराब है, मेरी किस्मत ही अच्छी नहीं है, तो आपके साथ जिंदगी में हमेशा इसी तरह की हरकतें होती रहेगी। आप कभी आगे नहीं बढ़ पाओगे, हमेशा मुश्किलें सामने आते रहेगी, क्योंकि दोष हम भगवान को दे रहे हैं, दोष हम दोस्तों को दे रहे हैं, माँ बाप को दे रहे हैं, अपनी किस्मत को दे रहे हैं, लेकिन हम दोष अपने आप को नहीं देते। और सच्चाई तो ये है, सच्चाई ये है कि तुम कहीं पे कमजोर हो और तुम अपनी कमजोरी देख नहीं पा रहे हो, ना देखना चाहते हो। जिस दिन अपनी कमजोरी आपने देख ली या देखने की कोशिश की, या जो दोष आप दूसरों को दे रहे हो अपने आप को दोगे, उस दिन आपको ये सारी चीजें समझ में आएगी। और जहां पे भी आपके काम रुके हुए वो आपके काम सारे क्लियरली बहुत अच्छे तरीके से हो जाएंगे। लेकिन उसके लिए सबसे पहले हमको दोष देना बंद करना पड़ेगा भगवान को, किस्मत को, दोस्तों को, रिश्तेदारों को। अगर दोष देना है तो अपने आप को दो कि मैं ही रीजन हूं कि मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूं, मेरी वजह से जिंदगी में कई लोगों को दुख मिला है, मेरी वजह से मेरी जिंदगी में बहुत दुख है। ये सारी चीजों का दोष सिर्फ अपने आप को दो। जिस दिन आपने दोष अपने आप को देना चालू कर दिया तो उसमें से बाहर निकलने का रास्ता भी आप खुद अपने आप को दोगे।